पाकिस्तान में सच में ऐसा लग रहा है यह इंडिया है यहां चाहिंग पांस हे रहा है हमारे पास है हम सोसाइटी की जोर नियम है दोस्तों मुंबई की मीरा रोड कॉलोनी में एक व्यक्ति के द्वारा बकरीद के त्योहार से पहले कुर्बानी के लिए बकरा सोसाइटी के भीतर लाए जाने पर काफी बड़ा डिस्प्यूट हो गया है बकरों को लिफ्ट के जरिये जब बाहर लाया गया तो लोगों में रोश व्याप्त हो गया और उन्होंने विरोध करशन किया तथा सोसाइटी के भीतर पुलिस तैनार करने की मांग की दोस्तों समाचार एजनशी के अनुसार जो बयान दिये गए हैं तो उसमें सोसाइटी के एक रेजिडेंट ने यानि की निवासी ने कहा है कि सोसाइटी में ये नियम बनाया गया है कि किसी भी प्रकार के जानवरों को सोसाइटी के भीतर नहीं लाया जाएगा लेकिन कुछ व्यक्तियों ने इस नियम का उलंगन करते हुए सुसाइटी के अंदर दो बकरे ले आए हैं और जिसका हम completely विरोध करते हैं दोस्तों जानकारी के अनुसार सुसाइटी में बकरे लाने वाला परिवाद अपने फ्लैट में बकरीद तक बकरे को रखना चाहता था जिसका अन्यन निवासियों ने विरोध किया था हाला कि विरोध के बाद भी ये व्यक्ति नहीं माने और इस्थिती पुलिस को बुलाने की आ गई एक पक्ष का आरोप है कि घटना इस्थल पर पहुँची पुलिस ने बकरे लाने का विरोध करने वालों पर लाठी चार्ज तक कर दिया मुंबई पुलिस ने अब इस संबन में मामला दर्ज कर लिया है और ज्याच अभी जारी है वहीं शोशल मेडिया पर इस पूरे मामले को मज़भी रंग देने का प्रयास किया जा रहा है लगातार प्रोपगेंडा फैलाते रहने वाले कई अकाउंट्स ने इसे दूसरे तरीके से पेश करने की कोशिश की है दोस्तों ध्यान देने वाली बात ये है कि अधिकांश राजियों में ये नियम होता है कि किसी भी प्रकार के पशु की कुर्बानी सारवजनिक इस्थान या अपने घर के अंदर नहीं दी जा सकती है इसी आधार पर सुसाइटी के अन्यन निवासियों ने बकरे लाने को लेकर विरोध किया था बकरे को लेकर हुए डिस्प्यूट के बाद अब घटना इस्थल पर शांती वेवस्था को बनाये रखने के लिए मुंबाई पुलिस की तैनाती भी कर दी गई है दोस्तों इस घटना के बाद लोगों के बीच नाराजगी देखने को मिल रही है और एक वीडियो में एक महिला ये कहते हुए भी नजर आ रही है और सुनी जा सकती है कि ये पाकिस्तान नहीं इंडिया है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कीजिएगा अपडेटर रहने के लिए लेट्स्टाक लॉस को फालो कर लिजिएगा फिर मिलती हूं नई वीडियो के साथ तेल देन बाबाई